सनातन को कट गरे में खड़ा गरने की किसी की ना हैसियत नहीं है भाईया मुसलिम हमारा कोई दुक्ष्मन थोड़ी ना है इस देश के बहुत सारे मुसलिम ऐसे हैं जिनको मैं पूझता हूँ मैं सारनबुर में इतने सारे मुम्दान हैं जिनके मैं पैर छूटा हूँ आज भी क्यूँ? वो पक्के हिंदूस्तानी है हिंदू कोई धरम नहीं है भाया मैं बाद बाद बोल जाओ सनातन धरम है हिंदू भारती है वो हिंदू है लेकिन उस चीज़ का बेफदूल का इंडिया वाले जो ये विपक्ष वाले हैं जान बुझकर एक मुद्दा बनाकर आपस में लड़वा रहे हैं और कुछ नहीं है बहुत सारे अबदूल कलाम देख लिए जिनको हम पूछते हैं नहीं पूछते बहुत सारे मैं आपको एक्जांपल देखता हूँ ऐसे शहीद हैं हमारे जोनों ने हमारे बॉर्डर पे जाके हमारी रुगबानिया दी वह मुसलमान भी थे शिख भी थे इसाई भी जाट भी थे बहुत सारी बिराद्वी हैं बिराद्वियों से मत जाओ गया हम हिंदूस्तान ये भा होते हैं तो वह क्या कहते हैं जो आज तक दूसरे को गाली देते थे कटाक्ष करते थे पंचिंग करते थे आज भी अगर विरान सभा की एलेक्शन हो जाएं किसी भी राज्ये के अंदर तो आपस में ही लड़ेंगे अपने देश के लिए कुछ करी नहीं पाएंगे तो टि करते हैं तो हमारे घर पे शिलेंडर आ रहा है वक्त के साथ से हर चीज बढ़ती है जब आपकी आमदन बढ़ती है तो खर्चा भी तो बढ़ता है तो अगर खर्चा बढ रहा है तो रों क्यों रहे हो जाएंगे यह जान बुझकर सिरफ और सिरफ एक छलावा है लोगों के एक नागरिक के तौर पर ये व्यू रखता हूं अपना कि इसका नाम भारत ही होना चाहिए और पूरे वर्ड के अंदर रिप्रेजेंट ऐजा भारत हम भारत वासी हैं भारती हैं और गर्व हमें इस पर नमस्कार और स्वागत है आप सभी का दोस्तों मैं धरोब और आप देखना सुरू कर चुके हैं डेली नीज इंडिया वैसे हम हैं भारत मंडपम यानि कि आप लोग देखे ही होंगे जी ट्वंटी समिट अभी सेक्सेस्फल हुआ है और बिदेशों से हमारे महमान आये थे त सर क्या नाम हापका मेरा नाम विनी पोपली है मैं साहरनपुर यूपी का रहने वाला हूँ जी यहां कहां आये तो सर बस यहां पर जी ट्वंटी सम्मिट हुआ था तो इसकी शोबा बहुत नियारी है तो देखकर मन हुआ कि सब यहां पर देखे और पूरी फैमिली के साथ एक बार विजिट करने आये तो क्या नाम है आपका अराध्या कैसा लग रहा है यहां पर घूमके बहुत बढ़िया लग रहा है और बहुत बढ़िया अध्यक्षता हुई है इस साल जो हमारे देश को अध्यक्षता मिली जी 20 की और मोधी जी के निर्टित्म में बहुत अभुत्पुर्व प्रोग्रम में एक जो हमारी लाइफ का पहला एक ऐसा था जिसमें देशहों के देश के सब हिय अध्यक्ष राश्ट अध्यक्ष आये थे और इसमें हमारे देश का गॉरव उच् advocate बहुत अच्छा लगा सुनकर देखकर कियाा में इपाइरा अ कहां करे करेंगे इंडिया को और आगे बढ़ने का मोका मिला है जी क्या नाम है जी आपका हमारा गीता मकड है अच्छा कहा रहे हैं हम सहारनपुर यहां कैसे बिजिट की यह जी ट्वंटी का आ रहा था इतना टीवी में न्यूज आ रही थी तो मोदी जी ने हमारा इतना बड़ा काम कर रहा है तो हमारा तो सुभगे है कि इतने विदेशों से आए है और हमारे परधार मंतरी को इतनी रिस्पेक्ट दे रहे है तो हम क्यों ना आपने जै करें मुदी की अच्छा लाग रहा है बहुत अच्छा घर-घर मोदी योगी बस हमें तो यही चाहिए विपाच कुछ कैसा लग रहा है सब देखके घूम के प्राउड मुवमेंट है इंडिया में इतना बड़ा एक हुआ है कि इतने देश विदेश से आए हैं सब तो बहुत प्राउड मुवमेंट है लेकिन विपाच का कहना है कि महंगाई और बेरोजगाई चरम पे है और 900 क्रोड का बजट यानि कि कांग्रेस के तहरा है राहुल गांधी जी और वो विदेशों में बैठके टिपड़ी करते हैं क्या मानना हाँ आपका वो अपने देश के लिए कुछ करी नहीं पाएंगे तो टिपड़ी करेंगे कुछ मोधी जितना करके तो दिखाएं उसके बाद लोगों के बाइवेज का इन जाल बेच गया एक मलब आप सिलेंडर लेना होता था तो एक आजमी को ठोडी हो पर हात लगाते थे हम लोग एक स्लेंडर दे आज हमें कॉल करते हैं तो हमारे घर पे स्लेंडर आ रहा है हम कार कर चार सो का स्लेंडर था बारा सुमें मिल रहा था दोसों बस बस और से चोटी सी चीज आप से बुछता हूँ जब थे हम चोटे से थे हम लेने जाते थे हम एक रूपय देढे तो हमें अट टोफी मिलती थी आज एक रूपय में नहीं मिलती तो महिंगाई कहां पर है वो ठीक है वक्त के साफ़ से हर चीज बढ़ती है जब आपकी आमदन बढ़ती है, तो खर्चा भी तो बढ़ता है, तो अगर खर्चा बढ़ रहा है, तो जो क्यों रहे हो, आमदन भी तो बढ़ रही है, उसे क्यों नहीं देखते हो, आज इंकम डेक्स पेर्स कितने हो गए, GST के जब चाप़े बढ़ते हैं, तो करोडर रुपया निकल कहां से आ रहा है, ब्लैक मनी क्यों हो रही है, वो कॉंग्रेस के टाइम पे जो गलत फॉर्मले बने थे उस वज़े से है, आज अगर उस टाइम से सही चलता आता, तो सब के पास सही सिस्टमाइज होता, इस सिस्टम को सही करने के लिए तुड़ा दुख तो जिलना पड़ वे एक ही लाइन इसके लिए, जब चोर इकठे होता है, सारे चोर मुसेरे भाई होता है, इकठे हो जाते हैं, तो वो क्या कहते है न, जो आज तक एक दूसरे को गाली देते थे, कटाक्ष करते थे, पंचिंग करते थे, आज भी अगर विरान सभा की इलेक्शन हो जाएं, क जान बूझकर सिर्फ और सिर्फ एक चलावा है लोगों के लिए, हमें तो यही नजर आता है, इसके लावा कुछ, एक सबसे बड़ा मैटर है, विपच्छ कहता है, कि जहां पर इंडिया लिखा दा था जी टॉंटी में, मोदी जी ने इंडिया को हटा के भारत, भाया सनातन धर्म पर बहुत बड़ा उंगली उखा है, पूरी बात बोल दूँ अगर आपने मेरे से कोशन पूछा तो आंसर भी मेरा पूरा लेलो, देखिए, हिंदु धर्म नहीं है, हिंदु हमारा हिंदुत्व है, धर्म मारा सनातन है, जिसे हम पूझते हैं, ठीक है न, सनात में भारत होना चाहिए, एक बच्चे के दो नाम असली नहीं होते हैं, अधारगार्ड में एक ही नाम होता है, जिसको हम सब मानते हैं, वो जो असली होता है, घर में तो चिंटु पिंकु जो मर्दी बोलते रहो, लेकिन एग्जेक्ली इंडिया नाम रख देने से इंडिया वो पुछतेनी नहीं था, हमारा जो पुछतेनी नाम था वो भारत ही था, और मेरे हिसाब से, मैं as a person of इंडिया, as a country, nation की तरफ से अपने एक व्यू में, एक नागरिक के तोर पे ये व्यू रखता हूं अपना, कि इसका नाम भारत ही होना चाहिए, और पूरे वर्ड के अ रिप्रेजेंट एज़ा भारत, हम भारतवासी हैं, भारती हैं और गर्व हमें इस पर, that's right, सनातन को कट गरे में खड़ा करने की किसी की ना हैसियत नहीं है, वो ठीक है, वो बड़ बोले हैं, वो बोलते हैं words, सनातन के बारे में जब उन्हें पता लग जाएगा, कि कि इत राम मंदर की जब जड़े खोदी गई तो उसमें और बहुत साले अवशेश मिले हैं, जिनकी फोटो आज वाइरल हुई हैं, शायद आपने भी सोशल मीडिया पर देखो, तो मैं तो देखो थोड़ा सा देखता रहता हूं, तो मैंने इसलिए बता दिया आपको, तो जब अवशेश निकल रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है कि हमारे इत्यास से शेड़ चाड़ हुई है, और अभी MP में भी एक मजजित के नीचे से सरस्टी माता कि मूर्ती निकलिए भी लेटर्स निउस है एक दो दिन पुरानी, तो अगर ये शेड़ चाड़ हुई, कोई आया र हम तो ये कहते हैं कि आप भी शांती से रहे हैं, हमें भी शांती से रहें, मुसलिम हमारा कोई दुक्ष्मन थोड़ी ना है, इस देश के बहुत सारे मुसलिम हैं जिनको मैं पूझता हूँ, मैं तो ये मानता हूँ, लेकिन उस सीज़ का बेफदूल का इंडिया वाले जो मुझकर एक मुद्दा बनाकर आपस में लड़वा रहे हैं और कुछ नहीं है, बहुत सारे, अब्दुल कलाम देख लिए जिनको हम पूझते हैं, नहीं पूझते, बहुत सारे ऐसे, मैं आपको एक्जाम्पल देता हूँ, ऐसे शहीद हैं, जोनों ने हमारे बॉर्डर पे आपसे एक आखरी कुशिशन रहेगा, 2024 पे सत्ता परिवर्तन होगा की नहीं, नहीं, कोई चांस है की नहीं है, नहीं है, कोई चांस नहीं है, मोधी को तो कोई नहीं हिला सकते हैं, 40% ओट सेरिंग है बिपच के पास, और जितने घटक दल हैं सब इकठा हो चुके हैं, और सरकार भी, कई राजों में उनके सरकार भी हैं, तो कोई बात नहीं, इतनी पॉपुलेशन है, कितने लोग मोधी के पीछे हैं, हो जाएं जितने मर्जी एक साथ, हर उसमें हारते तो हैं ही ना, तो बहुत सारे लोग हैं, मोधी ही रहेंगे और मोधी ही आने चाहेंगे, चल कर दो जो